हेलो एब्रीवान वलकॉम तो श्रुती एकाडमी तोड़े वह डिस्कूस अबाउट टाइप्स ओफ इलजेब्रिक एक्सप्रेशन अब कर सब्सक्राइब इसको मैंने जो है कैसे फॉर्म किया होगा सबसे बहले मैंने जो है फाइब वाय फिर माइनस तू और फिर इन दोनों को कम्बाइन किया तो मेरे पास क्या आया एक्स परेशन अब यह 5 y फाइब फाइब वाय फिर अगर इदर हमने फिर में हैं फिर माइनस तू अब फ्र यह कैसे फॉर्म किया होगा, सबसे पहले 5 और y, 5 and y, इन दोनों का हमने जब product किया होगा, तो हमारे पास क्या गया, 5 y, यह जो 5 and y है, यह क्या है, factors, क्या है, factors, अब यहाँ पर minus 2 है, minus 2 ही जो है, factor हुआ, जब हम factors का product करते हैं, जिसे 5 y, इन factors का जब मैंने product किया, तो मेरे पास क्या ही, terms, क्या ही, terms, okay, so, यह जो 5 y minus 2 है, इसमें 5 y एक term है, minus 2 एक term है, so, यह जो 5 5 minus 2 है, इस expression में total कितनी terms हो गई, 2 terms हो गई, एक होगी 5 y, और एक होगी minus 2, okay, अब नहीं हाँ पर जो हैंने कुछ expressions लिखे हैं, like 3 x square 5 y minus 2 x square plus 5 x minus 7, okay, अब हम इन expression में कितनी terms हैं, उन्हें जो हैं काम करेंगे, सबसे बहले देखो 3 x square, 1 term है, so, इसमें कितनी terms है, 1, अब 5 y minus 2, एक होगी 5 y, और एक होगी minus 2, so, कितनी terms होगी, 2, अब next expression में, एक x square एक term होगी, एक 5 x एक term होगी, और एक होगी minus 7, तो यह कितनी terms होगी इसमें, 3, so, वो expression जिसमें सिर्फ one term होगी, उसको हम क्या कहेंगे, monomial, क्या कहेंगे, monomial, क्योंकि mono means 1, अब वो expression जिसमें 2 unlike terms होगी, उसे हम क्या कहेंगे, binomial, क्या कहेंगे, binomial, by means 2, और वो expression जिसमें 3 unlike terms होगी, उसको हम क्या कहेंगे, trinomial, क्योंकि tri means 3, so, an expression with only one term is known as monomial, an expression which contains 2 unlike terms is known as binomial, an expression which contains 3 unlike terms is known as trinomial, और वो expression जिसमें 1 या फिर 1 से ज़्यादा term हो, उससे हम क्या कहेंगे, polynomial, अब मैंने कहा कि वो expression जिसमें 2 क्या हो, unlike terms, वो क्या है, binomial, मैंने यहाँ पे word यूज किया, unlike, अब ऐसी मैंने का, trinomial, an expression with 3 unlike terms, उसके क्या कहेंगे, trinomial, so, मैंने यहाँ पे, unlike, क्यों यूज किया, अब हम उसकी बात करते हैं, अब अगर, suppose, मैंने वोही expression लिया, 5y-2, अब यह जो 5y है, यह term है, अब इसमें जो 5 है, यह factor है, y एक factor है, इन दोनों का product करके हमने term बनाया है, यह जो 5 जो factor है, यह कौन से factor है, numerical factor है, कौन से factor है, numerical factor, और यह जो y है, यह कौन से factor है, algebraic factor है, कौन से factor है, algebraic factor है, algebraic क्योंकि y क्या है, variable है, so, यह क्या है, algebraic factor है, 5 क्या है, numerical factor है, अब वो terms जिनके algebraic factors same होते हैं जैसे मैंने लिया 5y अब मैं इस 2 के साथ अगर y और लिख दू So इन दोनो terms के algebraic factors इसका algebraic factor क्या है y इसका algebraic factor क्या है y ये दोनों क्या है Same है So जिनका algebraic factors same होता है उन्हें हम क्या कहते है like terms क्या कहेंगे like terms अब अगर मैंने लिखा होता 5y-2z अगर मैं लिख दूँ तो इधर algebraic factor है y इधर algebraic factor है z तो ये क्या है? Unlike terms क्योंकि algebraic factor सेम नहीं है अब मैंने ये क्यों कहा कि वो expression जिसमें 2 unlike terms हो कौन सी terms हो? Unlike terms हो वो binomial है like terms क्यों नहीं? क्यों? क्योंकि अगर ये 5y-2y है algebraic factor सेम है तो हम इने subtract कर सकते है 5-2 हो गया 3y बट अगर unlike terms है जैसे हो गया 5y-2 या फिर मैंने लिए 5y-2z algebraic factors का different है तो हम इने subtract कर सकते है नहीं तो अगर हम अगर इने algebraic factor सेम है subtract कर लेंगे तो वो क्या बन जाएगा? one term का बन जाएगा है ना? इसलिए वो expression जिसमें क्या हो? two unlike terms हो उसे हम क्या कहेंगे? binomial और जिसमें three unlike terms हो उसे हम क्या कहेंगे? trinomial unlike terms क्यों? क्योंकि अगर like terms होंगी तो उन्हें हम add या सप्रा करके solve कर सकते हैं है ना? अगर unlike terms होंगी तो उन्हें हम आगे further on solve नहीं कर पाएंगे तो terms उतनी ही रहेंगी अब हम ही जो है ना? बताना है कि इने expression में कौन सा expression monomial है? कौन सा binomial है? अब सबसे बहले देखो 4y, 7z कितनी terms है? 2 और दोनों क्या है? unlike terms है so कौन सा expression हुआ? binomial ठीक है? y square one term है तो कौन सा expression हुआ? monomial ठीक है? कौन सा जैबिट expression हुआ? monomial ठीक है? अब next देखो अब third part में हमारे पास कितनी terms है? 1, 2 2 and 3 so कौन सा expression हुआ? trionomial ठीक है? next में हमारे पास ये expression में सिर्फ एक one term है so ये क्या हुआ? monomial ओके? अब हमारे पास स्विट expression में कितनी terms है? 1, 2 and 3 so ये क्या हुआ? trionomial ठीक है? अब next expression में हमारे पास कितनी terms है? 1, 2 so ये क्या हुआ? binomial ठीक है? next expression में हमारे पास कितनी terms है? 1, 2 so ये भी क्या हुआ? binomial ठीक है? अब हमारे पास कितनी terms है? 1 so ये क्या हुआ? ये क्या हुआ? ये क्या हुआ? अब हमारे पास कितनी terms है? 1, 2 and 3 so ये क्या हुआ? ये क्या हुआ? अब हमारे पास कितनी terms है? 1, 2 so ये क्या हुआ? binomial and next expression में हमारे पास कितनी terms है? 1, 2 and 3 so ये क्या हुआ? trinomial okay so इस तरीके से हम जो है बता सकते हैं कि कौन सा टाइप of elgebic expression है? अगर हमें अगर expression given है कि वो monomial है, binomial है, trinomial है या फिर polynomial है I hope you like my video if you like my video then don't forget to like, share, comment on my video kindly subscribe my youtube channel thank you for watching my video